हेलो फ्रेंड मैं सेल्फ अने शर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल वाइस वर्डपर्स ग्रूप आपका स्वाकत है दोस्तों आज इस वीडियो में बात करेंगे गूगल एड्सेंस वर्सिस इंफो लिंक के बारे में हम जानेगे कि गूगल एड्सेंस क्या है इनके बीच में डिफरेंसिस क्या है कौन सा बेस्ट है बाकी फाइनल डिसीजन आपके उपर है मैं सिर्फ इसमें इनके बारे में नौदेश शेयर करूंगा और इनके बारे में बात करूंगा ठीक है तो सबसे पहले जो है मैं आपको बताना चाहता हूं कि बहुत सारे लोग जो हैं कमपनी का लग लग हो सकता है जैसे गुगल अड़सेंस का नाम आपने सुना होगा शायद पता नी सुना है कि नहीं लेकिन वैसे बहुत फेमस है तो जो भी ऑंलाइन आर्निंग के बारे में सर्च करते है या पढ़ते हैं या कर रहे हैं तो वो गूगल एड़सेंस के बार adsense section में वो publishers को add देती है जो अपने blog ए website पे मतब उसको publish करते हैं दिखाते हैं और उसे जो भी earning होती है उसका कुछ हिस्सा Google अपने पास रखती है बाकी publishers को दे देती है तो इस तरह से network चलता है और similar यही process जो हर company में है जो adsense परवाइड गरती है इस तरह की पहुत सारी companies है ठीक है तो जो info links है वो भी मतब जो है Google adsense की तरह ही एक adsense company है ठीक है दोनों ही advertising companies है और दोनों ही का adsense है ठीक है और वो भी उसी तरह से काम करती है जिस तरह से Google adsense करता है सिर्फ उनके काम करने में फर्क है और कुछ advantages है जो दोनों companies के अलग अलग है ठीक है और बाकी ये दोनों adsense companies है जैसे कि मैंने आपको बताया ठीक है तो adsense के जरीए आप online पे काफी अच्छी marketing कर सकते है यदि आपके पास कोई website है blog है या web 2.0 blog है या कोई मतलब इस तरह से है platform और उसके लिए आपको approval लेना पड़ेगा ठीक है जैसे स्पोस google adsense के लिए आप जाते हैं तो google adsense के लिए आपको sign up करना पड़ेगा gmail account होना चाहिए आपका और google adsense के लिए अब जब sign up करते हैं तो आपको अपनी website या back 2.0 जो भी blog है आपका उस पे मतलब जो है अपनी ads को लगा कर earning कर सकते हैं ठीक है तो पर यह है कि google adsense का थोड़ा सा minus point है कि आज कले मैंने देखा है कि मेरी कुछ starter website सी तो उनको जो नई websites होती है उनके लिए मुश्किल हो जाता है approval क्योंकि यह उन sites को ज्यादा प्रेफर करता है जो जिन पर अल्रेडी ट्रैफिक हो जो अच्छा मतब जिनका reputation हो online ठीक है मतलब उनको ज्यादा प्रेफर करता है तो कई बात नहीं और starter websites को या जो low level की websites है मतब छोटे लेवल पे हैं अभी just started है उनके पास बहुत कम viewers है जैसे माली ये per day आपके पस 50-100 viewers आते हैं ठीक है ना visitors आते हैं आपके पास तो naturally कि यासी websites को कई बारे अप्रूब नहीं करते हैं तो काफी मुश्किल आती है जो नए बंदे हैं उनको काफी problem होती है कि उनका approval नहीं हो पाता हैं क्योंकि ये कोई भी गलती माफ नहीं करते तो naturally इनके conditions hard है वो अच्छी बात है लेकिन मतलब तो मतलब ये भी थोड़ा सा minus point है क्योंकि conditions थोड़ी से hard है लेकिन अच्छा network है मैं ये नहीं कहूंगा कि इसके साथ आपको काम नहीं करना चाहिए ये काम करना चाहिए लेकिन easily approved नहीं करते हैं और मतलब ये थोड़ा problem हा सकती है आपको ठीक है जोकि info link में एक फाइदा है कि info link वाले के साथ आपको एक publisher account create करना है और अपनी website को add करना है और approval के लिए जो है submit करना है और उसके जो codes वो देंगे आपको उसको अपनी website integrate करना है ठीक है I hope so मतलब 100 में से 90% जो है आपको जो है चार से साथ दिन के अंदर जो है approval मिल जाएगा कई बार तो खैर एक तो दिन में ही मिल जाता है और यदि अगर कोई website disapproved होती है तो उसका reason यह हो सकता है कि अडिवेटाइजर friendly नहीं है या उनके पास उस topic को लेकर जो है अडिवेटाइजर नहीं है तो कई बार ऐसा मेरे साथ एक तो बार ऐसा हुआ है लेकिन वैसे जो है उनका approval system जो है वो काफी फास्ट करते हैं और दूसरा जो starter websites हैं नई websites हैं छोटी websites हैं उनको भी मतलब जो है वो support करते हैं यह इनका सबसे वड़ा फायदा है info link का और लगबग इसका जो structure है और इसके जो pricing है वो लगबग जो है google adsense के मतलब थोड़ा सा कम हो सकती है लिकिन यह है कि आपको fast approval मिल सकत है अगर आप ने जो blogger हो ने website owner हो आपकी website है उस पर काफी कम traffic है तो मतलब easily आपको approval मिल सकता है और आप ads show करना शुरू कर सकते हैं जिससे कि आपको जल्दी earning हो सकती है बाकी इसके अलावा जो है info link की अगर बात करें तो info link जो है डेड़ लाग से उपर ऐसी sites है यानि कि ऐसे publishers हैं जो की earning कर रहे है info link platform के तुरू और 128 countries में काम कर रही है कैलिफॉर्णिया युस्टे में इसका जो है office है ठीक है और इसके अलावा ये जो है world का जो है मतलब internet world की जो है 6th largest advertising network है ठीक है और 1 lakh plus जो है websites पे ये मतलब जो है इसके साथ जो है publisher जूड़े हुए है मतलब जैसे कि मैंने बताया एक लाग से उपर डेड़ लाग के करीब बता रहे हैं ठीक है और काफी अच्छी और reputed company है top 10 वे है तो इसके साथ भी आप काम कर सकते हैं और easily मतलब जो है आप इसके साथ जूड़ सकते हैं और इसकी conditions भी थोड़ा flexible है जिसकी विज़े से आपको जो है असानी से approval मिल जाएगा और आप अपनी चोटे बड़े website blog या web 2.0 blog पर easily इसको integrate कर सक सकते हैं ठीक है इसके अलावा जो है इसका जो है इस तरह से आपको यहां पर है जितनी वर्जी website से आप जोड़ सकते हैं इसमें कोई condition नहीं है कि एक ही site पर दिखाना है ठीक है Google AdSense में भी यह feature है कि आप एक से जादा website जो है एड़ कर सकते हैं अपने Google AdSense account में और उनको करवा कर उनमें ads publish कर सकते हैं ठीक है जैसे कि इसमें काफी सारी websites हैं जो मैंने वतलब add कर रखी है और सभी active है ठीक है और इसके अलावा जो है इसका जो advertisement का format है वो in text ad है ठीक है जबकि यह वाली जो चीज है feature है जैसे मालो कि आपके paragraphs के बीच में links आएंगे यह especially Google AdSense में न मतलब जो है इसे काफी earning हो जाती है ऐसा नहीं है क्योंकि यह तरीका काफी अच्छा है ads को display करने का ठीक है और in text ad बोलते हैं इसको और इसमें आप frequency set कर सकते हो अपनी की x करना है एक से 12 links आए या कितने आए ठीक है तो मैंने 6 पे set किया है कि एक page में 6 links दे सकते हैं ठीक है इसको आप कम जादा गर सकते हैं ठीक है और सरसे dot वगयरा color वगयरा जो आप चाहें ठीक है in fold है ठीक है in fold add जो है वो इस तरह से आती है जब भी आप page खोलते हैं नीचे से उपर की दरफ उठती होई यह भी काफी अच्छी और effective है ठीक है in tag in tag मतलब जो आपका article होता है उस ठीक हें मतलब वे हैं तो और networks के मावले में Google AdSense के बाद जो और networks के मकावले में इसको जो है डिस्प्ले करने का जो एड्स को डिस्प्ले करने का या लिंक्स को डिस्प्ले करने का जो तरीका है वो काफी अच्छा है जिससे आपको काफी अच्छे रिजल्ट आ सकते हैं ठीक है इसके अलावा इसमें सबसे वड़ी बात है one minute integration है especially static website के लिए यहाँ code पड़े हैं ठीक है body area में इस code को आपको copy paste करना होता है बाकी यहाँ लिखा है ठीक है और उसके बाद आपका integration हो जाता है बाकी इसके लाब वर्डप्रेस के लिए especially plugin भी नोंने design किया यदि आप wordpress blogger है wordpress का यूज करते हैं क्योंकि करोडो लोग wordpress का यूज करते हैं ठीक है अब जैसे blogger पे यानि कि web 2.0 blog है आपका blogger पे web 2.0 properties कहते हैं जो भी established platform है उन पे जिसका भी blog है sorry तो से हम web 2.0 blog कहते हैं ठीक है बाकी इसके लाब आप blogger के लिए भी especially integration का option है ठीक है drupal के लिए है जुमला के लिए है especially wordpress क्योंकि word famous है और मैं भी इसमें बहुत जादा काम करता हूँ तो ये बहुत easy है simply plugin डालना है और अपना publisher ID और website ID डालनी है और उसके बाद अपने हिसाब से जहाँ भी code लगाना चाहो लगा सकते हो और अपनी ads को publish कर सकते हो और जैसे ads publish होना शुरू होगी तो आपकी earning भी शुरू हो जाएगी और सबसे वड़ी बात है लोग सवाल पूछते हैं कि जो है मतलब कितनी earning होगी कितनी earning मैं नहीं बता सकता कि कितनी होगी क्योंकि वो आपकी site पे depend करेगा यदि आपकी website पे 85 visitors per day आते हैं तो naturally आपकी earning कम हो सकती है फिर उसके बाद 50 में से कितने लोग उसको देखते हैं तो वो depend करता है अगर 50 के 50 देख के जाते हैं तो वो अच्छी बात है तो जरूरी यह नहीं कि बहुत जादा viewers आते हैं तो ही आपको earning हो सकती है जादा ठीक है ना यह तो इस बात पर भी depend करता है कि आपकी ads कितने जादा लोग देख कर जाते हैं क्योंकि आपने ads publish कर दी लेकिन उनको watch कितने लोग करते हैं लेकिन आपकी जो शुरुवात है वो असानी से आपको approval मिल जाएगा और इसके बाद आप असानी से earning करना शुरू कर देंगे और इसके बाद आप अपनी website को improve कर सकते हैं क्योंकि आपको एक confidence मिल जाता है कि नहीं मेरे website अप्रूब हो चुकी है वो तो बढ़ जाएगा वो तो आपके बढ़ाने पर है आपके website के promotion पर है या आपके काम करने के तरीके पर है ठीक है और अधि आपके website popular हो जाती है in future तो बहुत सारा पैसा आप कमा सकते हो तो ऐसा नहीं है कि info link जो है एक best option है और best google alternative है तो google adsense और info link दोनों ही program अच्छे है इसमें कोई problem नहीं है google adsense बहुत अच्छा program है बहुत पुराना और इनों बहुत established platform है मैं यह नहीं कहूंगा लेकिन इसमें थोड़ा approval का बहुत issue है और कुछ conditions है जो काफी hard है जो harm starter लोग नहीं कर बाते हैं तो naturally है कि उनके लिए बहुत सारे best alternatives है लेकिन इनमें से जो मैंने find out किया है वो है info links ठीक है और info links जो है google adsense का एक best alternative हो सकता है क्योंकि मतलब यह काफी मतलब top 10 में है world मतलब adsense जहां भी programs है तो उनमें top 10 में है यह और काफी अची reputed company है और इसके साथ मैंने भी काम किया है तो naturally है मैं कहूंगा कि यह काफी अची है तो इसको मैं prefer करूंगा ठीक है google adsense के मकावले में इसमें थोड़ा approval easy है integration easy है और ad के format भी अच्छे है जिसकी वज़े से जो है आप काफी अची है रनिंग कर सकते हैं ठीक है और यह मतलब चोटी websites को भी support करते हैं सबसे बड़ी वाद तो वह है ठीक है और अगर आप नए है या आपकी website चोटी है त publishers के लिए यह नए मतलब जो bloggers हैं यह नए जो websites हैं उनके लिए शायद यह इतना friendly नहीं है current time में तो इसलिए मैंने यह video बनाया है दोस्तों ताकि आपको थोड़ा पता चल सके इसके बारे में की google adsense और info link में क्या difference है और ताकि आप इसके बाद फैसला कर सकें कि आपको कौ सा program चूज करना है कई बार ऐसा भी हो जाता है कि लोग google के साथ काम नहीं करना चाहते किसी कार्ण से तो naturally info link के साथ कर सकते हैं और अपनी website और blog से earning generate कर सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में आपको google adsense और info links के बारे में कुछ मतबड details में बताया और थोड़ा जो है इसके बीच में क्या differences है क्या चीज इसमें google adsense में अच्छी है क्या चीज info links में बैटर है तो अब आपको decide करना है कि कौन सा program join करना है और online money making जो है आपकी शूरू हो जाएगी ठीक है तो थोड़ा सा इसके बारे मैंने आपको फूल रहेगी ठीक है तो दोस्तों आपको ये मेरा ये वीडियो अगर पसंद आया हो ठीक है तो इसे like करें share करें और हमारे चैनल को जो सब्सक्राइब करें ताकि आपको मेरे latest आने वाले valuable वीडियो के update time to time मिलते रहें और thanks दोस्तों have a nice day thanks for watching my video